आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव के बारे में, जिनको लेकर जब से यह खबर आई है कि पप्पू यादव महागठबंधन से आगामी लोकसभा चुनाव लड़ेंगे, उसके बाद से NDA के तमाम नेताओं के होश उड़ गए हैं, क्योंकि महागठबंधन का यह मास्टर स्ट्रोक NDA वालों के बनाए रणनीति को फेल कर दिया है। इस पूरे खबर पर विस्तार से बात करें उससे पहले आपको बता दें कि आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर दोनों ही प्रमुख गठबंधनों ने सारे ज़ोर आजमाइश लगाने शुरू कर दिए हैं। दोनों ही गठबंधनों के तरफ़ से तरह तरह के दाव चले जा रहे हैं, पर बीते दिन महागठबंधन के तरफ़ से जो दाव चला गया है वह पूरे बिहार को चौंका के रख दिया है, क्योंकि जिस तरह पप्पू यादव और lalu prasad yadav के बीच दूरी बन गई थी, यह किसी ने कल्पना नहीं किया था कि 2024 लोकसभा चुनाव से पहले पप्पू यादव की lalu prasad yadav से दूरी मिट जाएगी, जो अब हकीकत हो गया है, क्योंकि बीते दिन ही lalu prasad yadav के तरफ़ से पप्पू यादव को महागठबंधन से चुनाव लड़ने को लेकर हरी झंडी दिखा दी गई है, जिसकी चर्चा राजनीतिक गलियारे में खूब हो रही है। पर पप्पू यादव के महागठबंधन से चुनाव लड़ने की खबर ने कहीं न कहीं NDA के नेताओं के होश उड़ा दिए हैं। होश उड़ना भी लाजमी है, क्योंकि NDA के नेता अभी तक यह उम्मीद लगाए हुए थे कि पप्पू यादव की पार्टी कम से कम सीमांचल इलाके में वोट कटवा के रूप में काम करेगी, जिससे भाजपा को सीधे फ़ायदा पहुंचेगा। यहाँ तक कि NDA के नेता इसी बात को ध्यान में रखते हुए उम्मीदवारों के चयन में लगे हुए थे, पर lalu prasad yadav के एक मास्टर स्ट्रोक ने NDA के सारे रणनीति पर पानी फेर दिया है। वैसे राजनीतिक जानकारों का भी यह मानना है कि पप्पू यादव के महागठबंधन में आने से सीमांचल में महागठबंधन को जबरदस्त फायदा, वहीं NDA को जबरदस्त घाटा होने वाला है। इस बात को आप इससे भी समझ सकते हैं कि जब पिछली बार पप्पू यादव महागठबंधन से अलग होकर चुनाव लड़े थे, तब महागठबंधन ने सीमांचल में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया था। वहीं 2014 में जब पप्पू यादव साथ थे, तब महागठबंधन ने अच्छा प्रदर्शन किया। वैसे अब देखना होगा कि इस बार महागठबंधन का कैसा प्रदर्शन रहता है। वैसे इस वीडियो पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।